So hello everyone, तो PYQ series part 3 का आज हम लोग का रहने वाला लेक्चर नंबर 4। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले पिछले लेक्चर में मेरे से एक स्लिप ऑफ टंग हो गया था, और वो स्लिप ऑफ टंग ये था कि मैंने रविंद्रनाथ टैगोर बोल दिया था देवेंद्रनाथ टैगोर की जगह। जब मैंने आपको तत्वबोधिनी सभा का फाउंडर बताया था, हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से ब्रह्मो समाज बनती है 1828 में, और इसका प्रिकर्सर कौन होता है, आत्मीय सभा इन 1814। Then उसके बाद 1839 में देवेंद्रनाथ टैगोर बनाते हैं तत्वबोधिनी सभा और तत्वबोधिनी पत्रिका निकालते हैं। उसके बाद फिर डिवीजन हो जाता है क्योंकि केशव चंद्र सेन की एंट्री हो जाती है तो उनसे डिफरेंसेस के वजह से डिवीजन हो जाता है। Then ये अपना आदि ब्रह्मो समाज लेकर चले जाते हैं एंड ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया चला जाता है किसके पास, केशव चंद्र सेन। तो रविंद्रनाथ टैगोर की जगह वो देवेंद्रनाथ टैगोर होगा। वैसे तो मैंने कमेंट सेक्शन में उस चीज़ को पिन किया गया था, but I am again sorry for that. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कभी कभी मतलब हो जाता है कि बोलना कुछ और चाहते हैं लेकिन मुंह से निकल कुछ और जाता है। ठीक है, कोई नहीं। तो when was Bharatanatyam banned by the British colonial government? तो ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार द्वारा भरतनाट्यम पर कब प्रतिबंध लगाया गया था? 1885, 1910, 1897 या फिर 1927। आपसे ईयर पूछ रहा है जब इस पर बैन लगाया गया था। तो बात अगर करें हम पहले भरतनाट्यम की, तो हम इसके रिगार्डिंग एक चीज़ अभी हमने देखी है, और वो एक चीज़ ये है कि ये तमिलनाडु से इंडिया का एक one of the 8 classical dances में आता है, तमिलनाडु से है। अब इसके रिगार्डिंग हम और बाकी अब चीज़ें देखना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं डालता हूँ हेडिंग भरतनाट्यम। धीरे धीरे क्या हम लोग इस तरह इस कॉन्सेप्ट पे चल रहे हैं, मतलब धीरे धीरे अपना जो सर्कल है वो बढ़ा रहे हैं। ठीक है, यानी पहले की कुछ चीज़ें हम देखेंगे उस टॉपिक को लेके, फिर आगे आने वाले लेक्चर्स में और चीज़ और चीज़ और चीज़, ठीक है, और फिर उसको बार बार रिवाइज करेंगे। तो भरतनाट्यम की अगर हम बात करें तो सबसे पहली बात तो यह है, इसको हम एक हार्य या फिर सादीर या फिर सादीर अट्टम के नाम से जानते हैं। एक हार्य, सादीर या फिर सादीर अट्टम के नाम से जानते हैं। और इसको रीनेम किया गया था भरतनाट्यम इन the year 1932, 1932 में। तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि इसको रीनेम कब किया गया। ऑलराइट, भरतनाट्यम हो या फिर चाहे जितने भी हमारे क्लासिकल डांसेज हैं वो मेंशन्ड है नाट्यशास्त्र में। नाट्यशास्त्र को फिफ्थ वेद के नाम से भी जाना जाता है। जैसे हमारे चार वेद हैं ना, हम जानते हैं ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, उनके बारे में भी हमने देखा नहीं है, देखेंगे जब कोई क्वेश्चन आएगा। बट इसको हम फिफ्थ वेद के नाम से जानते हैं नाट्यशास्त्र, जिसको भरत मुनि ने लिखा था। किसने? भरत मुनि। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसमें दो फॉर्म ऑफ डांस स्टाइल्स दी गई हुई हैं और वो भरतनाट्यम में भी है, और वो है लास्य स्टाइल और तांडव। लास्य और तांडव। लास्य वो आपकी स्टाइल है जो माता पार्वती से संबंधित है, ठीक है, एंड जो तांडव है वो भगवान शिव से एसोसिएटेड है, ठीक है। भरतनाट्यम के बारे में हमें नाट्यशास्त्र से भी पहले, अगर सबसे एंशिएंट में अगर मैं जाऊं, अगर आपसे कभी पूछ ले किस टेक्स्ट में भरतनाट्यम के बारे में सबसे पहले कौन सा एंशिएंट टेक्स्ट है मेंशन्ड है, तो that will be Silappatikam.
ठीक है, जिन लोगों ने हिस्ट्री अभी पढ़ी है बैच में उन लोगों को पता होगा, ठीक है। सीला पट्टिकरम ये क्या है? ये है एक हम लोगों ने देखी थी वो टेक्स्ट है जिसमें कि एक लव स्टोरी है। किसके बीच में? कोवलम होता है एक आदमी और कन्नगी, ठीक है, कन्नगी, और ये कोवलम और कन्नगी हस्बैंड वाइफ होते हैं। एंड then आ जाती है माधवी, ठीक है। अब ये मैं बता क्यों रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ because ये पूछा जा चुका है CGL 2023 में, ठीक है, कि सिलप्पट्टिकम किसकी लव स्टोरी है, तो then Madhavi और कोवलम जो है ये इनकी लव स्टोरी हो जाती है, ठीक है। एंड then <coughs> Kannagi को ये छोड़ देता है कोवलम, बट हम देखते हैं किस तरह से कन्नगी जो है पूरी तरह से इसके प्रति अभी भी ऑनेस्ट रहती है, फिर हम बोल सकते हैं कि ट्रूथफुल रहती है। एंड then ये जब माधवी इसको छोड़ देती है, then again जब ये इसके पास जाता है तो कन्नगी एक्सेप्ट्स हिम, कोवलम को। तो ये चीज़ पूछी गई थी इस तरह से कि मतलब इस तरह से किसकी स्टोरी है। Then एक और टेक्स्ट है हमारा, that is money में गलाई, ठीक है, मनी में गलाई, ये जो टेक्स्ट है ये आपकी एक हम बोल सकते हैं कि एडवेंचरस टेल्स हैं इसमें। किसकी? मनी में गलाई कोवलम और माधवी इनकी बेटी थी, उसका एक तरह से एडवेंचर्स के बारे में किताब है। तो ये जो टेक्स्ट है उसके बारे में भरतनाट्यम में मेंशन, ये चीज़ पता होनी चाहिए आपको, क्लियर है। अब आपको यहाँ पे मैं एक होमवर्क देता हूँ। होमवर्क ये है कि आपको इसके जो एक्सपोनेंट है वो याद करना है। तो कहाँ से याद करना है मैंने बताया तो है नहीं, बिल्कुल आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे भरतनाट्यम परमार SSC, आपको 1-1.5 मिनट की 1.5 मिनट का तो यूट्यूब पर रील नहीं होता है, अलाउड ही नहीं है। 1 मिनट का आपको 1 मिनट से कम का एक वीडियो मिलेगा जिसमें कि मैंने विद ट्रिक भरतनाट्यम के सारे एक्सपोनेंट आपको बताएं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जैसे रुक्मणी देवरेंडले हो गई हमारे, मृणालिनी सारा भाई हो गए, सारे अलारमेल वेल्ली हो गए, सारे मैंने वहाँ पर आपको बताए हैं। यहाँ पे मैं आपको जानबूझ के यहाँ पे फॉर्म्स जो इसके डिफरेंट होती हैं वो यहाँ पे मैं नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, because वो हम देखेंगे जब कोई और क्वेश्चन आएगा। अभी के लिए इतना ही। भरतनाट्यम में अभी ये पता था वो तमिलनाडु से है, ठीक। नाट्यशास्त्र देख लिया, एक हार सादीराट्टम देख लिया, ला से तांडव देख लिया, और ये जो भरतनाट्यम है ये भगवान शिव से एसोसिएटेड है, ध्यान रखना। जिस तरह हमने देखे थे सत्तरिया देख चुके हैं ना पूरा, सत्तरिया में क्या देखे थे, असम से गुरु शंकर देव, भावना अंकिया नाट, और ये देखे थे कि वो भगवान कृष्ण से एसोसिएटेड है, ठीक है। और इसमें शिला पट्टिक्रम में एक टेक्स्ट देख लिया और मणि में कलाई देख लिया, ठीक है। अच्छा, अब क्योंकि यहाँ पे दोनों टेक्स्ट मैंने मेंशन किए हैं तो तोलका पीएम भी मैं मेंशन कर देता हूँ, अगर कभी पूछ ले कि कौन सा तोलका पीएम, ये सबसे एंशिएंट टेक्स्ट है साउथ इंडिया का, जो तमिल टेक्स्ट है, इसको जो सेकंड संगम हुआ था उसमें कंपोज किया गया था। उसका भरतनाट्यम से इसका लेना देना है नहीं, बट इन दोनों से थोड़ा लेना देना है, इसलिए यहाँ पे मैंने आपको बताया। अब भरतनाट्यम को कब ब्रिटिशर्स ने बैन कर दिया, तो 1910 में इनको इसको बैन कर दिया था, बट फिर भी लोगों पहले इसको टेम्पल में परफॉर्म करते थे, लेकिन जब बैन किया तो लोग अब घर में भी बाहर भी परफॉर्म करने लगे इसको as a means of protest. Question number second, which state gives the annual award Guru Kelucharan Mohapatra? Guru Kelucharan Mohapatra वार्षिक पुरस्कार कौन सा राज्य देता है?
इसका आंसर होगा उड़ीसा। ठीक है, आप में से जिन लोगों ने पहले PYQ series करी उनके लिए बहुत आसान क्वेश्चन है, because पहले भी हमने देखा है कितने n number of time Guru Kelucharan Mohapatra पे क्वेश्चन पूछे हैं। मतलब अगर मैं 2023 में अगर SSC के सारे एग्जाम जोड़ लूँ, ठीक है, मैं मतलब एक एस्टिमेट लगा रहा हूँ, ऐसे रैंडम गेस मार रहा हूँ कि मुझे लगता है कि तकरीबन 40 से 50 बार पूछा होगा केलुचरण महापात्रा के बारे में। अगर हम सारे एग्जाम को और सारे शिफ्ट को मिला लूँ, हो सकता है नंबर काफ़ी बड़ा भी हो इससे। मैं तो एक बस गेस मार रहा हूँ, क्योंकि CGL में ही आप ये समझ लो कि एक एक दिन में दो दो शिफ्ट में आया ही क्वेश्चन। ठीक है, तो उड़ीसा से ऑब्वियस ही बात है कि अगर गुरु केलुचरण महापात्रा ओडिसी से संबंधित है, उड़ीसा, तो फिर उड़ीसा ने ही इनको दिया होगा। ठीक है, तो आप इसको कोरिलेट करना था। और यहाँ पे अगेन मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ओडिसी के जितने भी एक्सपोनेंट हैं आपको वो याद करने, उसकी भी ट्रिक आपको मिल जाएगी। वही मैंने आपको बता रखा है कि <clears throat> जब मैंने उसको डाल रखा है अलग से, तो फिर क्यों यहाँ पे हम लोग टाइम वेस्ट करें। सिंपल आप वहाँ पे से ट्रिक देखिए 1 मिनट के अंदर और उसको याद कर लीजिए, because याद करने में ज़्यादा दिक्कत आएगी नहीं। Which article of Indian Constitution is provided only to Indian citizens? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद केवल भारतीय नागरिकों को ही प्रदान किया गया है? चलिए, अब ये पहला क्वेश्चन है, क्योंकि which of the article तो नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे इसको फंडा, ठीक है, आर्टिकल भी हो सकता है, बट थोड़ा सा एक्यूरेट तब होगा जब ये फंडामेंटल राइट होगा। Which fundamental right, ठीक है, कौन सा मौलिक अधिकार इसमें सिर्फ भारतीय नागरिकों को प्राप्त है? तो क्योंकि मौलिक अधिकारों से हमारा पहला क्वेश्चन है, तो as a matter of respect to fundamental rights हम थोड़ी सी चीज़ें इसके रिगार्डिंग देख लेते हैं। थोड़ी सी सबसे पहली चीज़ आपको याद रखनी है, ये पार्ट 3 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ, भाग 3 में दिया हुआ है। इसको हमने USA से लिया है, लेकिन ध्यान रखना, सबसे पहले अगर पूछ ले कि ये कहाँ से इंस्पायर्ड हैं, तो एक बिल ऑफ राइट्स आए थे, ठीक है, बिल ऑफ राइट्स वो USA में आए थे, लेकिन USA wasn't the first country जहाँ पे FR का यानी फंडामेंटल राइट का कॉन्सेप्ट आया। ये सबसे पहले मैग्ना कार्टा करके एक सिस्टम आया था यूनाइटेड किंगडम में, UK में, ठीक है। मैग्ना कार्टा क्या था, यानी कि वहाँ का जो रिच क्लास था, जो अमीर सेक्शन था, तो उनको कुछ राइट्स दे दिए थे गवर्नमेंट ने कि आपके खिलाफ जो है कुछ ये नहीं हो सकता, आपको ये मिलेगा, ये सारी चीज़ें, तो उसको बोला गया। वहाँ से फिर ये एक तरह से इम्प्रोवाइज़ हुआ और ये फर्दर डेवलप हुआ। फंडामेंटल राइट्स को हम, या फिर पार्ट 3 जिसमें कि फंडामेंटल राइट्स हैं, इनको हम Magna Carta of Indian Constitution भी बोलते हैं। इतनी चीज़ क्लियर। और अगर हम बात करें तो जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना था, संविधान बना था, यानी ऑन 26 नवंबर 1949, यानी कि जब मैं ओरिजिनली बोलूँ कि ओरिजिनली, जब भी मैं बोलूँ ओरिजिनली तो उसका मतलब है 26 नवंबर 1949 की मैं बात कर रहा हूँ, तो तब 7 फंडामेंटल राइट्स हुआ करते थे, 7 मौलिक अधिकार। लेकिन अभी कितने हैं? 6 हैं, because जो एक है यहाँ पे गया है वो है राइट टू प्रॉपर्टी, यानी कि संपत्ति का अधिकार, जिसको कि 44th constitutional amendment of 1978 से हटा के कहाँ पे डाल दिया गया, इसको डाल दिया गया भी आर्टिकल नंबर 300A, जो कि अभी एक लीगल राइट है, एक विधिक अधिकार है।
और इससे डिफरेंस क्या क्रिएट हो जाता है कि भाई ये लीगल राइट है, फंडामेंटल राइट नहीं है, राइट तभी भी है। डिफरेंस ये क्रिएट हो जाता है कि फंडामेंटल राइट जो है वो हमारे जस्टिसिएबल इन नेचर है। जस्टिसिएबल का मतलब ये होता है कि आप कोर्ट में जा सकते हैं और इसके विरुद्ध आपको न्याय मिलेगा। अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन हुआ तो आपको न्याय मिलेगा, लेकिन लीगल राइट में आपको न्याय मिलेगा ही मिलेगा, इसका कोई गारंटी नहीं होता। ये आपका मैटर ऑफ राइट नहीं है कि नहीं नहीं मैं कोर्ट में गया मुझे न्याय चाहिए क्योंकि ये तो मेरा मौलिक अधिकार था, कोर्ट को न्याय देना पड़ेगा। लेकिन इस केस में कंपल्शन नहीं है कोर्ट को, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। तो अभी के लिए सिर्फ हम इतना ही पढ़ेंगे एफआर में। और एक और चीज़, एंड that is, आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है और वो मंत्र है 15 16 19 29 30। इस मंत्र का उच्चारण आपको अभी तुरंत ही 5-6 बार करना है। 15 16 19 29 30, 15 16 19 29 30। क्यों? क्योंकि इसमें जो फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइडेड हैं, मौलिक अधिकार इसमें जो दिए गए हैं, वो सिर्फ और सिर्फ इंडियन सिटीजन्स को हैं, ओनली टू इंडियन सिटीजन्स। अब ध्यान से समझना जो मैं बोल रहा हूँ, नहीं तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। क्या जो हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज है, मौलिक कर्तव्य, ये सिर्फ और सिर्फ सिटीजन्स को ही दिए गए हैं कर्तव्य, ये नहीं है किसको, फॉरेनर्स को। और ये भी ध्यान रखना कि जस्टिसिएबल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ फंडामेंटल राइट ही है, फंडामेंटल ड्यूटी मौलिक कर्तव्य नहीं है। डीपीएसपी यानी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत नहीं है, प्रियम्बल यानी प्रस्तावना नहीं है, सिर्फ कौन है, एफआर है, फंडामेंटल राइट है। ये वाले इसमें यानी 15 में, 16 में, 19 में, 29 में और 30 में जो भी मौलिक अधिकार दिए गए हैं, जैसे 15 में क्या है कि भेदभाव नहीं हो सकता, 16 क्या है भेदभाव नहीं हो सकता in case of public employment, 19 में right to freedom of speech and expression. तो ये जो राइट हैं ये सिर्फ भारतीयों को ही प्राप्त है, और बाकी वाले भारतीयों को भी हैं और अंग्रेजों को भी हैं, फॉरेनर्स को भी हैं, किसी को। क्लियर? तो यहाँ पे पूछ रहा ओनली टू इंडियन सिटीजन। अब यहाँ पे तो मैंने तुमको दे दिया 15 इस तरह से ऑप्शन, तो तुम्हारे लिए आसान हो गया, अच्छा 15 15 तो लिखा हुआ है। क्वेश्चन इस तरह से पूछता है, वो राइट लिख देगा पूरा, ऐसे लिख देगा, जैसे 14 में राइट टू इक्वालिटी, इसमें right to life, right to religious freedom, तो पूरा लिख देगा। फिर वहाँ पे आपको अच्छा राइट टू रिलीजियस फ्रीडम ये होता है, तो क्या करना उसके सामने आर्टिकल लिख लेना कि अच्छा ये आर्टिकल हुआ, ये आर्टिकल हुआ, और सर ने बताया था 15 16 19 29 30, यानी 15 16 19 29 30 ये सिर्फ और सिर्फ सिटीजन्स को ही है, फॉरनर्स को नहीं, और बाकी फॉरनर्स और सिटीजन सबको है, ऐसे करके, ठीक है। तो अभी के लिए सिर्फ इतनी चीज़ें, और फिर आगे जब हम बढ़ेंगे तो यहाँ पे इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, आपको फंडामेंटल राइट बताया नहीं अभी कि भाई 21 में क्या, 14 में क्या, 25 में क्या, वो हम पढ़ेंगे आगे, लेकिन अभी के लिए सिर्फ इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। Who is known as the father of Bangladesh from the following options? निम्नलिखित में विकल्पों में से किसे बांग्लादेश के पिता के रूप में जाना जाता है? शेख मुजीबुर रहमान, अताउर रहमान खान, मोहम्मद हबीबुर रहमान या फिर शेख हसीना। तो 1971 में, 1971 में बांग्लादेश का जन्म होता है। कैसे? ऐसे होता है कि 1947 में जब हमारा कंट्री का पार्टीशन हुआ था तो यहाँ पे निकल के आया ये तो पूरा हमारा प्यारा भारत, यहाँ पे हमारा छोटा बेटा बांग्लादेश और यहाँ पे हमारा बड़ा बेटा पाकिस्तान निकल के आया। वेस्ट पाकिस्तान और इसको ईस्ट पाकिस्तान बोला गया। लेकिन ये जो वेस्ट पाकिस्तान है, ईस्ट पाकिस्तान की मदद से यहाँ पे गतिविधियाँ जो हमारे लिए सही नहीं थी वो फैला रहा था, टेररिस्ट टाइप एक्टिविटीज़, और ये भी इससे काफ़ी नाखुश था हमारा छोटा बेटा बड़े बेटे से, यानी ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट पाकिस्तान से भी नाखुश था। तो इस चीज़ का मौके का फ़ायदा उठाया इंडिया ने और इसको अलग कर दिया, ईस्ट पाकिस्तान को वेस्ट पाकिस्तान से और ईस्ट पाकिस्तान को बांग्लादेश बना दिया। ये सारा काम 1971 में इंदिरा गांधी जी के टाइम पर हुआ। एंड यहाँ से जो बांग्लादेश को लीड कर रहे थे वो थे शेख मुजीबुर रहमान, तो इसलिए इनको फादर ऑफ बांग्लादेश बोला जाता है। भाई शेख हसीना तो इनकी बेटी हैं जो अभी करंट टाइम में वहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं। तब से पहले तो ये थे वहाँ के, then तब से ये हैं, तब तो इनको कोई अभी तक हटा नहीं पाया है, ठीक है। तो शेख हसीना इनकी क्या है, बेटी हैं, तो भाई मदर होंगी <laughs> अगर होंगी भी तो फादर थोड़ी ना होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है। अब बांग्लादेश की रिगार्डिंग और क्या क्या हमें पता होनी चाहिए वो चीज़ हम देख लेते हैं। बांग्लादेश, तो बांग्लादेश की कैपिटल की अगर बात करें तो ये है ढाका, ठीक है, या फिर ढाका जो है बांग्लादेश की कैपिटल। और यहाँ पे एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर, वो ऑर्गेनाइजेशन है बीमस्टेक, ठीक है। कमेंट में आपको बताना बीमस्टेक में टोटल नंबर ऑफ कंट्रीज़ कितनी है। बांग्लादेश में टोटल नंबर ऑफ रिवर्स कितनी है? रिवर्स क्यों जानना ज़रूरी? क्योंकि पूछ चुका है इसलिए जानना ज़रूरी है, इसका कोई लॉजिक नहीं है। जिस तरह से SSC का क्वेश्चन पूछने कोई लॉजिक नहीं होता उस तरह से, ठीक है। तो इसलिए हमें याद करना है 700 रिवर्स उसने पूछ लिया था, 700 नदियाँ, ठीक है। और क्या पता होना चाहिए, हाँ बांग्लादेश के हमारे मोहम्मद यूनिस थे, और ये जो मोहम्मद यूनिस हैं इनको फादर ऑफ ग्रामीण बैंक बोलते हैं। It is very important, father of Grameen Bank बोलते हैं इनको हम, ठीक है। बांग्लादेश से ये थे। बांग्लादेश की अगर बात करें तो ये सबसे लार्जेस्ट या फिर बिगेस्ट जूट एक्सपोर्टर है, सबसे ज़्यादा जूट का निर्यात करता है बांग्लादेशी। आगे बढ़ते हैं। Due to World War I and II the Olympic Games were not held in which years? प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध के कारण ओलंपिक खेल किस वर्ष आयोजित नहीं किए गए? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अगर आपको ये पता है कि वर्ल्ड वॉर 1 और 2 कब हुआ था तो ये बहुत बहुत आसान क्वेश्चन है, और ये हम लोग अभी मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ भी चुके हैं, अगर जिन लोगों ने पढ़ा होगा। तो वर्ल्ड वॉर 1 हुआ था 1914 से लेकर 1918 तक, सिंपल। और वर्ल्ड वॉर 2 कब हुआ था? ये हुआ था 1939 यानी 1939 से लेकर 1945 तक। तो भाई 1924 तो हो ही नहीं सकता ना, because first world war तो 1918 में ख़त्म हो गया था, 1920 भी नहीं हो सकता है, ठीक है, because जब वॉर चल रहा होगा तभी तो ओलंपिक्स ऑर्गेनाइज नहीं किया गया होगा, इतना तो थोड़ा लॉजिकल है। तो 1916 वाला होगा। अब सेकेंड वर्ल्ड वॉर अगर हम बात करें 39 में चालू हुआ तो ये नहीं हो सकता है, सिंपल। बचा कौन सा? ऑप्शन नंबर सेकेंड, जो हर इसमें फिट बैठ रहा है, ठीक है। और इसके बाद हमें पता है 1919 में इंडिया में क्या हुआ था, दो मूवमेंट स्टार्ट हुए थे। एक तो खिलाफत आंदोलन, जिसका लेना देना एक्चुअल में टर्की से था, because ये वॉर के बाद टर्की और ब्रिटेन आपस में दूसरी टीम में थे, एक तरह से हम बोल सकते हैं। तो टर्की से जो खलीफा होता था, इस्लाम धर्म का सबसे बड़ा हम बोल सकते हैं धर्मगुरु, उसको हटा दिया गया था। तो इसलिए इसको लेकर हर जगह के मुस्लिम्स नाराज़ थे, सो और इंडिया के भी, तो इसलिए खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था 1919 में।
और 1920 में कॉपरेशन यानी नॉन कॉपरेशन यानी कि असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था और गांधी जी ने दोनों को मर्ज कर दिया था, ठीक है। चलिए, और इस वॉर के बाद, वर्ल्ड वॉर 2 के बाद हमें आज़ादी मिल गई थी, ठीक है। और इसमें वर्ल्ड वॉर 2 का बहुत बड़ा <laughs> रोल भी रहा था क्योंकि ब्रिटिशर्स के पे काफ़ी बीच में प्रेशर वगैरह सारी चीज़ें बनी थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6, हाँ और तो नहीं इसमें कुछ नहीं, हाँ बाकी तो ओलंपिक्स के रिगार्डिंग चलो थोड़ा सा यहाँ पे मैं बता देता हूँ, स्टार्टअप ले लेते हैं यहाँ पे हम लोग कि 1896 में सबसे पहले ओलंपिक्स हुए थे। समर ओलंपिक की बात करूँ, 1896 में फर्स्ट समर ओलंपिक्स जो है ऑर्गेनाइज हुए थे। कहाँ पे? ये हुए थे ग्रीस एथेंस में, ठीक है, ग्रीस एथेंस में ये ऑर्गेनाइज हुए थे। एंड 1900 में हमने सबसे पहले पार्टिसिपेट किया था, लेकिन हमारी टीम नहीं गई थी, हमारी कंटिंजेंट नहीं गई थी, सिर्फ एक ही हमारे पर्सन गए थे और उनका नाम था नॉर्मन प्रिचर्ड। ये पेरिस में घूमने गए थे और जब इन्होंने इनको पता चला कि भाई ओलंपिक भी हो रहा है तो ओलंपिक इन्होंने खेल लिया, 2 मेडल भी लेके आया और पहले एशियन बन गए जो ओलंपिक मेडल लेके आया। अच्छा, आपको पता है कि फुटबॉल में हमारी जो टीम है इंटरनेशनली सबसे पहले ओलंपिक में उसने खेला था और 1948 में खेला था और फ्रांस के साथ ही खेला था। अनफॉर्चुनेटली हमने 1-2 से हार गए थे, मतलब हमने एक गोल किया था और उन्होंने 2 गोल किए थे फ्रांस वालों ने। लेकिन ये स्टोरी बहुत ही इंस्पिरेशनल है इसलिए क्योंकि हमने बेयर फुटेड खेला था, हमारे पास जूते नहीं थे पहनने के लिए, समझ रहे हैं आप। तो इस मतलब जो हमारी इंडियन टीम के जो कैप्टन थे उन्होंने ये बोला था, स्टेटमेंट मार्क की दिया था जो कि अभी बहुत फेमस है, आप लोग ने नहीं सुना हो सकता है, एंड that was कि आप लोग खेलते हैं नहीं, आप लोग तो खेलते हैं, आप लोग तो खेलते हैं शू बॉल, हम खेलते हैं फुटबॉल। मतलब इंग्लिश में उनका स्टेटमेंट था, अब एग्जैक्टली तो मुझे नहीं पता था एग्जैक्टली क्या था, लेकिन उसका यही था समरी कि आप फुटबॉल तो हम लोग खेलते हैं, आप तो शू बॉल खेलते हो, because हमने फुट से यानी पैर, नंगे पैर खेला था, ठीक है। ये मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी और मतलब हमने I think इससे इसके बाद से बाद वाला जो ओलंपिक्स था उसमें फोर्थ फिनिश अप किया था, फोर्थ फिनिश किया था, ठीक है। वो भी बहुत बड़ी चीज़ है फोर्थ फिनिश करना, यानी ब्रॉन्ज मेडल से सिर्फ एक कदम दूर, दूर थे। और ये कब की बात हो रही है आप समझ सकते हैं, ठीक है। इंडिपेंडेंस से जस्ट हम लोग को इंडिपेंडेंस मिली और आप समझ सकते हैं कि बेयर फुटेड खेल रहे हैं, नंगे पैर खेल रहे हैं। Very inspirational. Select the correct alternative on the basis of the given statements on the cities of Harappan civilization. Harappa सभ्यता के शहरों पर दिए गए कथनों के आधार पर सही विकल्प का चयन करें। Most of Harappan cities were divided into two parts, higher town and lower town. The archaeologist described the lower town as the part of town as citadel. चलिए, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये क्या है, ये है हड़प्पन सिविलाइजेशन की एक साइट। तो ये जो हड़प्पन सिविलाइजेशन का एक जो भी साइट होता था ये मेनली दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता था। ये दो पार्ट्स क्या होते थे, एक होता था हायर टाउन, आप देख सकते हैं ऊंचाई पे स्थित है, ठीक है, ये है हायर टाउन, और ये होता था नीचे लोअर टाउन, ठीक है, इसको बोलते थे लोअर टाउन।
इस हायर टाउन को जहाँ पे एक तरह से हम बोल सकते हैं रूलिंग क्लास रहा करता था, यानी कि एक तरह से किंग्स वगैरह रहा करते थे यहाँ पे, जो अमीर हम बोल सकते हैं वो रहा करते थे, इसको हम बोलते थे सीटाडेल, या फिर इसी को हम बोलते हैं एक्रोपोलिस, इसी को ही हम बोलते हैं एक्रोपोलिस। और ये लोअर टाउन है। क्लियर? तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि most of the Harappan cities were divided into lower two parts, higher town and lower town, सही है, बट लोअर पार्ट सीटाडेल नहीं होता था, ये हायर पार्ट हुआ करता था। एंड तो थर्ड सही हो जाएगा। और ये हायर होता था और वेस्टर्न साइड में होता था, ध्यान रखना, ठीक है, पश्चिमी साइड में होता था। और अब यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, और दो इंपॉर्टेंट चीज़ें ये हैं कि एक तो ये सिटी विदाउट सीटाडेल, पहली चीज़ ये है कि ऐसा कौन सा सिटी था हड़प्पन सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग। अच्छा, हड़प्पन सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग हम क्या क्या पढ़ चुके हैं, आप रिवाइज करो अपने दिमाग में जल्दी से। तो सिटी विदाउट सीटाडेल, यानी कि वो सिटी जहाँ पे सीटाडेल नहीं हमें देखने को मिला, चनहुदड़ो ही है, प्रेजेंट डे पाकिस्तान में। याद कैसे रखेंगे? सी से सीटाडेल और सी से चनहुदड़ो, ठीक है। और एक ऐसा भी टाउन है, एक ऐसा भी सिटी है जहाँ पे जो 3 पार्ट्स में डिवाइडेड था। 3 पार्ट्स मतलब जनरली हमें अपर टाउन और लोअर टाउन देखने को मिला, हायर टाउन और लोअर टाउन, लेकिन एक ऐसा था जहाँ पे हमें मिडिल टाउन भी देखने को मिला, और वो था गुजरात का धौलावीरा। और धौलावीरा एक और चीज़ के लिए फेमस है, एंड that is यहाँ पे एक बहुत बड़ा वाटर रिजर्वायर मिला, ठीक है, बहुत बड़ा वाटर रिजर्वायर भी मिला। Is that clear? तो अब हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं कि हमने हड़प्पन सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग अभी तक क्या पढ़ चुके हैं हम लोग। तो हमने ये पढ़ा इसका टाइम पीरियड क्या है, 2500 से लेकर 1750 बीसी तक इसका टाइम पीरियड है। इसको हम ब्रॉन्ज सिविलाइजेशन के नाम से जानते हैं, यानी कि कांस्य युग के नाम से जानते हैं, because यहाँ के लोग कॉपर और टिन को मिला के एक ब्रॉन्ज नाम का एलॉय मिश्र धातु बनाते थे। हड़प्पन सिविलाइजेशन वाले लोगों को अभी तक आयरन के बारे में नहीं पता था, ठीक है। और हमने क्या देखा था, इसके नदर्न मोस्ट, सदर्न मोस्ट और ईस्टर्न मोस्ट सब हमने देखा था। नदर्न मांडा, दैमाबाद, आलमगीरपुर और सुक्तागंडौर, ये सारी चीज़ें हम लोग अभी तक देख चुके हैं। फिर हमने देखा था कि 1921 में दयाराम साहनी ने इसकी खोज करी थी हड़प्पा की और मोहनजोदारो की राखलदास बनर्जी ने। और उस समय John Marshall archaeological survey of India के क्या हुआ करते थे, चीफ हुआ करते थे। और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का फादर हम बोलते हैं, भारतीय पुरातत्व विभाग का जो पिता है वो हम बोलते हैं अलेक्जेंडर कनिंघम को। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। Who wrote the book Indica? Indica पुस्तक किसने लिखी? बाणभट्ट, मियांडर, विशाखदत्त या फिर मेगस्थनीज? तो बाणभट्ट की अगर बात करें तो उन्होंने हर्ष चरित्र लिखी। अब ये हर्ष चरित्र किस पे बेस्ड किताब है? तो हर्ष चरित्र हर्षवर्धन के ये कोर्ट पोएट थे, तो हर्षवर्धन जी पे ये बेस्ड किताब है। अब हर्षवर्धन कौन थे ये हम लोग पढ़ चुके हैं। ये पुष्यभूति डायनेस्टी के फाउंडर नहीं थे, एक रूलर थे, ठीक है। तो पुष्यभूति डायनेस्टी के एक रूलर थे जिनकी कैपिटल कन्नौज थी, जिनकी कैपिटल कन्नौज थी, और इनको हराया था पुलाकेसिन टू ने।
नर्मदा नदी के तट पे, जो कि चालुक्य डायनेस्टी का एक रूलर था। हर्षवर्धन की अगर बात करें तो इनके टाइम पे सेकंड चाइनीज ट्रैवलर आया था जिसका नाम है ह्यूनसांग या फिर जुआनजांग, जिसने कि CU की एक किताब लिखी थी, CU की नामक एक किताब लिखी थी, जहाँ पे इसने इंडियन यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बताया था। उस समय दो ही हमारी प्रमुख यूनिवर्सिटीज़ थी जहाँ पे लोग पढ़ने आया करते थे, नालंदा और विक्रमशिला। नालंदा किसने बनाई थी? कुमार गुप्त वन ने, और विक्रमशिला को बनाया था धर्मपाल ने, ठीक है। तो ये चीज़ I hope आपको क्लियर हो गई होगी। तो ये उन पे बेस्ड है। मियांडर की अगर बात करें तो मियांडर को भी हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं, इनको मियांडर या फिर मिलिंद के नाम से जानते हैं, और इनकी किताब है मिलिंद पन्हो। एक्चुअली में इन्होंने नहीं किताब लिखी है, मिलिंद पन्हो एक किताब है जहाँ पे मियांडर या फिर मिलिंद और नागसेन के बारे में दिया हुआ है कि इन दोनों के बीच में डिस्कशन हुआ। उस डिस्कशन को यहाँ पे दिया गया है कि इन दोनों के बीच में क्या डिस्कशन हुआ, और जब डिस्कशन हुआ तो मियांडर ने नागसेन से क्वेश्चन पूछे। ये एक बुद्धिस्ट मॉन्क थे, और जब इन्होंने क्वेश्चन के आंसर दे दिए नागसेन ने तो ये बुद्धिज्म में कन्वर्ट हो गए। अब ये थे कौन? ये एक ग्रीक थे, because India में अगर हम बात करें तो ग्रीक्स आए, ठीक है, शाकाज आए, कुशांस आए, ठीक है, इस वाले रीजन से, चाइना और ये अफगानिस्तान के जो बीच वाला रीजन है यहाँ से। बात अगर हम विशाख दत्त की तो उन्होंने लिखी थी मुद्र राक्षस, ठीक है, मुद्र राक्षस, और इसका सही आंसर होगा मेगस्थनीज। मेगस्थनीज की अगर हम बात करें तो मेगस्थनीज एक एम्बेसडर था, दूत था, किसका? ये दूत था सेलिकस निकेटर का। वो सेलिकस निकेटर जो खुद मिलिट्री कमांडर जनरल था, किसका? अलेक्जेंडर the great का। अलेक्जेंडर the great ने 326 BC में, चलो वो हम किसी और उसमें देख लेंगे, ठीक है। तो सेलिकस निकेटर जो है ये इसका दूत था मेगस्थनीज सेलिकस निकेटर का, ठीक है। तो सेलिकस निकेटर ने मेगस्थनीज को भेजा था चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के कोर्ट में आया था और इसने किताब लिखी थी इंडिका, जिसमें कि इनके एम्पायर के बारे में बताया था, लेकिन बहुत सारी चीज़ें इसने गलत भी बताई थी। जैसे कि इंडिका किताब पे इसने लिख रखा है, जो कि CGL 2023 में क्वेश्चन बना, कि इसने भारत की सोसाइटी को कितने पार्ट्स में डिवाइडेड बताया, ये कितना बताया इसने 7, जबकि एक्चुअल में 4 पार्ट्स में डिवाइडेड थी। आज भी अगर हम देखें तो क्या है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, लेकिन इसने 7 पार्ट्स में डिवाइडेड बताया था, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए कि किसने लिखी इंडिका, मेगस्थनीज ने। Which of the following is eukaryotic, multicellular and autotrophic organism? निम्नलिखित में कौन यूकैरियोटिक है, बहुकोशीय और स्वपोषी है। अब यूकैरियोटिक का मतलब पहले मतलब समझते हैं, ठीक है। यू का मतलब होता है ट्रू और कैरियोट का मतलब होता है न्यूक्लियस। ट्रू न्यूक्लियस यानी वो ऑर्गेनिज्म जिनके पास न्यूक्लियस यानी केंद्रक होता है। कल हमने देखा था कि भाई केंद्रक क्या होता है एक सेल में, कोशिका में। जिनके पास नहीं होता उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं प्रोकैरियोटिक, क्योंकि ये लोग प्रो है ना, इस तरह से याद कर लो। प्रो ये है मतलब ये लोग बहुत ही एडवांस्ड है, तो इनको न्यूक्लियस की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
इस प्रोकैरियोटिक में जिसमें कि न्यूक्लियस नहीं है, इसमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनल भी नहीं होते हैं। जैसे हम लोग कल पढ़ रहे थे ना, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यानी कि जो अंतर्द्रावी झिल्ली होती है, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया और वैक्यूल हो गया, ये सब क्या थे, सेल ऑर्गेनल थे, ठीक है, राइबोसोम वगैरह, तो ये सब सेल ऑर्गेनल थे। तो ये प्रोकैरियोटिक में बहुत सारे सेल ऑर्गेनिज्म नहीं होते हैं, बट यूकैरियोटिक में होते हैं। ऑटोट्रॉफिक का मतलब होता है जो अपना खाना खुद से बनाते हैं, ठीक। हम लोग एनिमल की कैटेगरी में आते हैं, खाना खुद से बनाते हैं। अब बोलोगे हाँ सर खुद ही से बनाते हैं, मम्मी बनाती है हमारी, वो उसकी बात नहीं है। ये होप आप जानते हो कि ऑटोट्रॉफिक का मतलब क्या होता है। ऑटोट्रॉफिक वो होते हैं जो अपना फोटोसिंथेसिस करके यानी प्रकाश संश्लेषण की मदद से खाना बनाते हैं। तो प्लांट बनाते हैं, हम थोड़ी ना बनाते, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता है। फंगस जो होता है, आपने फंगस सुना होगा, ब्रेड में फंगस लग जाती है, वो फंगस क्या करती है, वो ब्रेड को सड़ाती है, गलाती है और उसको डिके करके जो मिलता है उसको खाती है। यानी कि ये जो होते हैं ये सैप्रोफाइट्स होते हैं। सैप्रोफाइट वो होते हैं जो डेड एंड डिकेइंग मैटर में अपना खाना ढूंढते हैं। तो वो सड़ रही हुई ब्रेड में, ख़राब हो रही ब्रेड में अपना खाना ढूंढते हैं। तो ये भी अपना खाना खुद से नहीं बना रहे हैं, तो ये भी गया। आंसर होगा इसका प्लांट, because जो बैक्टीरिया होते हैं वो यूकैरियोटिक नहीं होते हैं, ये प्रोकैरियोटिक होते हैं, इसलिए ये भी गया आपका, ठीक है। <clears throat> Cell को रिवाइज कर लें जल्दी से। कल क्या क्या पढ़ा था? बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ होती है, डिस्कवर किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने 1665 कॉर्क में। Living cell Antony von Leeuwenhoek 9 साल बाद यानी कि 1674 में पॉन्ड में डिस्कवर किया था। सेल थ्योरी किसने दी थी? शेल्डन और स्वान ने दी थी। Then modify किसने किया था? वर्चॉव ने किया था। खत्म। और ऑर्गेनल अभी डिस्कस नहीं करते हैं, बाकी इतना सब लोगों ने डिस्कस कर लिया। तो क्या अब लिखने की जरूरत थी? नहीं, अब हम ऐसे ओरल रिवीजन करेंगे बार बार। Bhagoria is a festival associated with which of the following festivals? Bhagoria निम्नलिखित में से किस त्यौहार से संबंधित है? दिवाली, दशहरा, होली या फिर शिवरात्रि। तो भगोरिया की अगर बात करें तो ये होली से एसोसिएटेड, ऑप्शन नंबर 3 यहाँ पे सही आंसर होगा। भगोरिया की अगर बात करें तो ये मध्य प्रदेश में, मेनली मध्य प्रदेश में भील ट्राइब इसको सेलिब्रेट करती है, और भी स्टेट हैं, ठीक है। जैसे क्लासिकल तो होता है कि भाई वो एक स्टेट फिक्स है उसका, लेकिन ये जो हमारे होते हैं जैसे फोक डांस और ये सब फेस्टिवल वगैरह, ये मल्टीपल स्टेट में भी आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है। और ये एक तरह का हार्वेस्ट फेस्टिवल है, ठीक है। हार्वेस्टिंग हमारी किस टाइम पर होती है भाई? जब हम लोग होली मनाते हैं वो हार्वेस्ट फेस्टिवल ही है एक तरह से कि भाई फसल कटाई का टाइम होता है। अभी जैसे राबी क्रॉप चल रही है, राबी का सीज़न चल रहा है, गेहूं वगैरह सब बोया गया है, और इसके लिए कौन सी टाइप ऑफ रेनफॉल बहुत अच्छी होती मानी जाती है, जरा कमेंट बताएंगे। कल ही मैंने आपको बताया था जो इस टाइम पे हो भी रही है। तो होली जो है भगोरिया एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है भगोरिया, तो होली के टाइम पे होता है, ठीक है। और अच्छा एक मानसून फेस्टिवल होता है यहाँ पे, पिछली बार अभी पूछा गया था I think CGL वगैरह में, चीकल मालो करके, चीकल मालो, ये जो चीकल मालो है ये मानसून का फेस्टिवल है, monsoon mud festival of Goa, monsoon mud festival of Goa, Goa का मानसून मड फेस्टिवल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है question number 10, most centrioles have a dash structure of triple microtubules which are present in pairs and arranged orthogonally after duplication. ये जो क्वेश्चन है इसको मैं बोलता हूँ बनराकस टाइप क्वेश्चन। <laughs> बनराकस टाइप मतलब ये क्वेश्चन है वैसा टाइप कि इसमें हमें रट्टा सिर्फ मार लेना है 9 + 0। ये क्वेश्चन कराने का पर्पस सिर्फ इतना होता है कि अगर ये क्वेश्चन रिपीट हो गया तो आपको पता होना चाहिए, लेकिन ये जो है ये क्लास 9th और 10th NCERT से क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, तो आपसे पूछा नहीं जाएगा, यानी कि इस तरह का अरेंजमेंट मतलब होता है, किस तरह का अरेंजमेंट होता है ये पूछा गया है, तो वो हमें ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है कैसे क्या ऑर्थोगोनली अरेंज ये सब होता है, बस रट्टा मारो जिंदाबाद 9 + 0 9 + 0। अगर आ जाता है क्वेश्चन तो गलत नहीं होना चाहिए, बाकी इसमें हमें डीप में घुसने की ज़रूरत नहीं है। घुसने की उसमें ज़रूरत होती है जिसके अराउंड घूमने से हमारे और भी क्वेश्चन निकल आएँ, जो पोटेंशियल क्वेश्चन पूछे गए हों SSC में। इससे अभी तक ऐसा सच कोई इसके अराउंड से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया। Question number 11, by which of the following writs the Supreme Court and the High Courts may call for the record of a case from a lower court on an allegation of an excess of jurisdiction. निम्नलिखित में से किस रिट के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय अधिकार क्षेत्र की अधिकता के आरोप पर निचली अदालत से मामले का रिकॉर्ड मांग सकते हैं? देखिए क्या पूछ रहा है, रिट के बारे में पूछ रहा है। रिट होती है क्या समझिए। जब हमारे मौलिक अधिकारों का होता है हनन तब हम जा सकते हैं तुरंत कोर्ट। कौन से कोर्ट? सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट। ये क्या करेंगे? ये रिट इशू करेंगे, जिसको हम बोलते हैं इनका रिट जुरिस्डिक्शन। सुप्रीम कोर्ट करेगा अंडर आर्टिकल 32 अनुच्छेद 32 और हाई कोर्ट करेगा अंडर आर्टिकल नंबर 226। इसको बोला था heart and soul of Indian constitution, यानी कि संविधान का हृदय व आत्मा। किसने? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। क्यों? क्योंकि यही तो वो आर्टिकल है जो हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रिजर्व कर रहा है। नहीं तो फंडामेंटल राइट्स देने का पर्पस ही क्या अगर उनको प्रिजर्व ना किया जा सके। जैसे मैं आपको बोलूँ कि ये लो 1 लाख रुपए लो, लेकिन खर्च नहीं कर सकते हो इसको तुम, तो मतलब क्या हुआ 1 लाख रुपए का? तो वैसे हमारे फंडामेंटल राइट्स और आर्टिकल 32 की इंपॉर्टेंस है। कभी अगर आपसे पूछ ले कि रिट जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट का वाइड है या फिर हाई कोर्ट का, तो उत्तर होगा हाई कोर्ट का। क्यों? क्योंकि ये ना सिर्फ फंडामेंटल राइट्स के एनफोर्समेंट के लिए रिट इशू कर सकता है, बल्कि लीगल राइट्स के लिए भी, जैसे वो राइट टू प्रॉपर्टी देखा तो उसके लिए भी रिट इशू कर सकता है। लेकिन ये रिट इशू करने से मना कर सकता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट कभी नहीं कर सकता है। रिट 5 तरह की होती हैं और इनको हमने लिया है यूके यानी ब्रिटेन के कॉन्स्टिट्यूशन से। 5 तरह की क्या है? पहली है लिखी हुई है हेबियस कॉर्पस, दूसरी है मैंडमस, तीसरी है प्रोहिबिशन, चौथी है सर्शियोरी और पांचवी है क्यो वारंटो। वारंटो। अब इसका मतलब समझो, हेबियस कॉर्पस का लिटरल मीनिंग पता होना चाहिए। ऐसे पूछता है कि इसका लिटरल मीनिंग क्या है, तो इसका लिटरल मीनिंग है to have the body of, यानी उसका शरीर चाहिए मुझे। किसका शरीर चाहिए भाई, कैसी बातें हो रही हैं यहाँ पे। <laughs> To have the body of का मतलब है जहाँ पे अनलॉफुल डिटेंशन हो चुका है, जहाँ पे कानून के हिसाब से किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है, बल्कि गैर कानूनी रूप से किसी की अगर डिटेंशन हुई है, यानी कि जहाँ पे अनलॉफुल डिटेंशन होता है वहाँ पे इसको इशू किया जा सकता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी आप मेरे से पैसे मांगने हो कि सर थोड़े पैसे होंगे क्या, दे दो, और मैंने आपको पैसे दे दिए, ठीक है, मैंने बोला कि लौटा देना एक महीने बाद, तुमने ना लौटाए, मैंने तुमको किडनैप करवा लिया, ठीक है। अब जब किडनैप करवा लिया तो फिर तुम्हारे पास क्या राइट है? तो अब तुमको तो मैंने किडनैप करा तो तुम्हारे दोस्त या फिर तुम्हारे रिलेटिव घर वाले तो वो जा सकते हैं कोर्ट में और पुलिस से बोलेंगे कि उसकी बॉडी यहाँ पे मेरे सामने प्रस्तुत करो उस लड़के की, तो उसको बोलते हैं हेबियस कॉर्पस, ठीक है।
बाकी जब हम लोग अभी पॉलिटी करेंगे फंडामेंटल राइट्स तो और बढ़िया एग्जाम्पल देंगे हम आपको, तो और भी नहीं भूलेंगे आप। मैंडमस की अगर बात करें तो मैंडमस का मतलब होता है we command, यानी कि हम आपको कमांड दे रहे हैं। कौन? कोर्ट दे रहा है। किसको? किसी एक गवर्नमेंट ऑफिशियल इस ऐसे को जो कि अपनी मैंडेटरी ड्यूटी को परफॉर्म नहीं कर रहा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं EWS के सर्टिफिकेट बनाने जाऊँ लेखपाल के पास और वो ना बनाए, बोले कि घूस चाहिए थोड़ा सा, ठीक है, तो उस केस में मैंडमस रिट इशू हो सकती है उसके खिलाफ। प्रोहिबिशन या फिर कहीं पे भी। प्रोहिबिशन का मतलब क्या होता है? रोक लगाना, निषेध। प्रोहिबिशन का मतलब है, इसका लिटरल मीनिंग होता है we forbid, यानी हम तुम्हें मना कर रहे हैं। क्या, कौन मना कर रहा है यहाँ पे? हायर कोर्ट लोअर कोर्ट से, सर ये लोअर नहीं है तो हायर, हायर से जब मैं बोल रहा हूँ तो हाई कोर्ट नहीं उसका मतलब, हायर का मतलब है कि जो ऊंचे कोर्ट है वो लोअर कोर्ट को ये बोलता है कि अपने औकात में रहो, यानी अपने जुरिस्डिक्शन में रहो, उसको एक्सीड मत करो, जितना तुम्हारा क्षेत्राधिकार है उसी में काम करो, ठीक। सर्शियोररी जिसका मतलब होता है टू बी सर्टिफाइड ऑफ, ये उसका बड़ा भाई है प्रोहिबिशन का। इसमें क्या होता है सर्शियोरी में कि वो जो लोअर कोर्ट है या फिर कोई ऐसा गवर्नमेंट ऑफिशियल भी है, तो वो अगर अपने जुरिस्डिक्शन से बाहर निकल गया है, यहाँ पे क्या अभी गया नहीं, निकलने की कोशिश कर रहा है, हायर कोर्ट ने बोला, हायर कोर्ट इसमें हाई कोर्ट भी हो सकता है, जो लोअर कोर्ट, जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को बोल रहा है कि अपने जुरिस्डिक्शन में रहो, या फिर सुप्रीम कोर्ट बोल रहा है हाई कोर्ट की अपने जुरिस्डिक्शन में रहो, बाहर मत निकलो। सर्शियोरी में क्या है कि वो निकल गया है लोअर कोर्ट अपने जुरिस्डिक्शन से बाहर, तब जो हायर कोर्ट है वो उसको थप्पड़ मार रहा है और बोल रहा है कि ये केस अब मुझे दो तुम, मैं इसको केस देखूंगा। वहाँ पे क्या है कि कोई एक्शन नहीं ले रहा है, ठीक है, हायर कोर्ट, बट यहाँ पे पूरा एक्शन लिया जा रहा है। और क्यो वारंटो क्या है, तो क्यो वारंटो यहाँ पे भी लिख देते हैं हम, ठीक है। तो क्यो वारंटो का मतलब होता है by what authority of, by what authority of, ये तब इशू की जाती है जब कोई एक गवर्नमेंट ऑफिशियल या फिर पब्लिक ऑफिशियल एक ऐसे ऑफिस को होल्ड कर रहा है, एक ऑफिस में बैठा हुआ है जिसके लिए वो एलिजिबल नहीं है, यानी किस अथॉरिटी से, किसने आपको अथॉरिटी दी यहाँ बैठने की, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई मान लो गवर्नमेंट ऑफिस में कोई बैठा है लेकिन उसके लिए एलिजिबल नहीं है, तो उसके खिलाफ क्यो वारंटो रिट को इशू करवा सकते हो। What happens when old age people get cataract? मोतियाबिंद जब हो जाता है वो बड़े लोगों को तो क्या हो जाता है, क्यों हो जाता है? Crystalline lens of people in old age becomes milky and cloudy. Crystalline lens of people in old age become clear and shiny. Iris becomes cloudy, people becomes dull और people becomes dull. देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है। कैसे, यहाँ पे इस बात को हमेशा ध्यान में रखना कि जब भी आपको दो सिमिलर ऑप्शंस दिखें तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आंसर उन्हीं में से ही होगा। और ये सिमिलर ना सिर्फ सिमिलर है बल्कि सिमिलर और कंट्रास्टिंग भी है। ये बोल रहा है क्रिस्टलिन लेंस, जो क्रिस्टलिन लेंस होता है वो मिल्की धुंधला हो गया, दूधिया हो गया, धुंधला हो गया। ये बोला नहीं, एकदम क्लियर और स्पष्ट हो गया है। तो ऑब्वियस सी बात है, एकदम ही बच्चा भी देख के बोल सकता है क्लास 6 और 7 का कि ये आराम से ये फर्स्ट ऑप्शन ही होगा कि भाई जब मिल्की हो जाता है, दूधिया हो जाता है, तभी तो देखने में दिक्कत होती है बूढ़े लोगों को, एकदम क्लियर थोड़ी ना हो जाएगा उनका। अब ये आई की एनाटॉमी है, यानी कि आई का पूरा स्ट्रक्चर है, इसको हम समझते हैं।
तो आई में सबसे पहले तो होता है कॉर्निया। अब कॉर्निया में हमें ये याद रखना है कि इसको हम डोनेट करते हैं आई डोनेशन के टाइम पे। जब आई का डोनेशन होता है तो इसी को हम डोनेट करते हैं। और कॉर्निया कोई जब लाइट रे एंटर करती है तो सबसे पहले इंटरेक्शन वो कॉर्निया से ही करती है। Then यहाँ पे हमें देखने को मिलता है प्यूपिल, जिसको कि हम बोलते हैं पुतली। ये क्या करता है, इसको एक्चुअल में कंट्रोल करता है आइरिस। और ये क्यों कंट्रोल करता है, ये दोनों मिलकर कंट्रोल करते हैं amount of light entering into the eye, amount of light entering into the eye, यानी कि कितनी जो रोशनी है वो आंख में अंदर घुसनी चाहिए, ये कंट्रोल करने का काम करते हैं आइरिस और प्यूपिल। आइरिस प्यूपिल कंट्रोल करता है और प्यूपिल फाइनली कंट्रोल करता है कितनी, यानी जो पुतली होती है लाइट एंटर करेगी और कितनी नहीं करेगी, ठीक है। और अगर हम बात करें, ये जो लेंस है ये उस रे ऑफ लाइट को फोकस करने का काम करता है रेटिना पे, जहाँ पे इमेज फॉर्मेशन होता है, इमेज फॉर्मेशन होता है, यहीं पे इमेज बनती है। और ये जो आप देख पा रहे हैं ऑप्टिक नर्व्स, ये जो नर्व्स देख पा रहे हैं, ये इस इमेज को अब ट्रांसफ़र करेंगी माइंड को। और तभी मैंने आपको बताया था कि जो हमारा आई होता है वो देखता नहीं है, देखने का काम एक्चुअली ब्रेन का होता है। आई तो सिर्फ पिक्चर को कैप्चर करता है, it is like a camera, ठीक है। एंड हमने ये देखा था जब हमारी ऑप्टिक नर्व्स डैमेज हो जाती हैं फ्लूइड का, यानी आई के अंदर जो फ्लूइड होता है, जो विट्रियस आप यहाँ पे देख पा रहे हो, एक्वस ह्यूमर और विट्रियस ह्यूमर जो फ्लूइड होते हैं, उनका जब प्रेशर बढ़ जाता है तो ये ऑप्टिक नर्व्स डैमेज हो जाती हैं, प्रेशर डालती हैं ये, तो डैमेज होने की वजह से बीमारी होती है ग्लोकोमा एंड ट्रैकोमा, जिसको लेके अभी सीजीएल में इसमें क्वेश्चन भी पूछा गया था, ठीक है। बाकी हम लोग अभी क्या और डिस्कस कर चुके हैं, कैटरेक्ट देख लिया, ग्लोकोमा, ट्रैकोमा, हमने मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया डिस्कस कर चुके हैं, तो जल्दी से रिवाइज करें। अब यहाँ पे मैं लिखने वाला नहीं हूँ। तो मायोपिया में क्या देखा था, नियर साइटेडनेस, यानी कि इसको निकट दृष्टि दोष यानी शॉर्ट साइटेडनेस भी बोलते हैं। कॉन्केव लेंस से ये सही होता है, पास का दिखता है दूर का नहीं दिखता है, और इसमें रेटिना के पहले ही इमेज बन जाती है। हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है, दूर का दिखता है पास का नहीं दिखता है, कॉन्वेक्स लेंस से सही होता है ये, और इसमें दूर इमेज बनती है, रेटिना है ये तो रेटिना से बाहर बनती है, तो कॉन्वेक्स का यूज़ करके रेटिना में बनवाते हैं इससे इमेज, ठीक है। और इसको फार साइटेडनेस यानी कि दूर दृष्टि दोष के नाम से जाना जाता है। और प्रेस बायोपिया देखे थे, प्रेस बायोपिया क्या होता है, जब एज होने लगती है धीरे धीरे तो लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी कम होने लगती है, उसकी वजह से हम बाईफोकल लेंस का यूज़ करना पड़ता है हमें। 13th, out of the following identify the process that does not involve a chemical reaction. निम्नलिखित में से उस प्रक्रिया की पहचान करें जिसमें रासायनिक प्रतिक्रिया शामिल नहीं है। Cloth cleaning detergent, ripening of mango, change of colour of turmeric due to soap, cooling effect of nail polish remover. तो ये और ये एक यहाँ पे कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है, बट यहाँ पे सिंपल इवेपोरेशन हो रहा है, इवेपोरेशन हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, कूलिंग हो रही है। जैसे अब जैसे मान लो हमारा हाथ है ये, ठीक है <laughs> ये हाथ है, और हाथ में जब हम ये नेल पॉलिश रिमूवर डालते हैं तो इससे होता क्या है, इससे होता ये है कि जो हमारे पाम में यानी हमारी हथेली में जो हीट रहती है उसको ये लेता है, और वेपराइज हो जाता है, यानी लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि इसका लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन बहुत कम होता है। What is latent heat of vaporization? जहाँ पे कोई जो लिक्विड है वो वेपर्स में चेंज हो रहा है, ठीक है, तो बहुत ही तुरंत चेंज हो जाता है थोड़ी सी हीट लेके, क्योंकि इसने हमारी हाथ से, हाथ का जैसे मान लो यहाँ पे डाला था ना, तो इसके अराउंड से एनर्जी ली होगी, ये हाथ है यहाँ पे डाला तो यहाँ वाली एनर्जी ली होगी ना, और आसपास वाली थोड़ी सी ली होगी, तो इसी वजह से जब ये उड़ जाता है तो हमें ठंडा ठंडा लगता है, क्योंकि हमारी एनर्जी लेके चला गया ये, इसलिए, ठीक है। और ये इवापोरेशन का प्रोसेस है, ठीक। आगे बढ़ते हैं, और ध्यान रखना ये किस तरह के चेंजेस हैं। जैसे ये मैंगो यानी कि जो आम है वो पक गया, ठीक है, और आपको पता है जैसे कि जब हम कपड़े धुलते हैं तो जहाँ दाग होते हैं, है ना, हल्दी के, जब हम उसमें चलाते हैं क्या साबुन, तो क्या होता है उसमें, कैसे चेंज होता है वो कलर, वो पहले हो जाता है येलो से रेडिश ब्राउन, और रेडिश ब्राउन से पानी डालते हैं तो फिर से येलो हो जाता है, ठीक है। तो एक तरह का वो इंडिकेटर है क्या, हल्दी यानी टर्मरिक। और ध्यान रखना है जितने चेंजेस हो रहे हैं ये केमिकल चेंजेस हैं। दो तरह के परिवर्तन होते हैं, एक फिजिकल यानी भौतिक परिवर्तन बोलते हैं इनको, और दूसरा रासायनिक यानी कि केमिकल चेंज इनको बोलते हैं। फिजिकल चेंज में जैसे कि मैंने मान लो कि आपने वुड काटी, लकड़ी काटी, ठीक है, वो आपका फिजिकल चेंज होगा। फिर अगर मैं मानो कि मैंने फ्रूट्स, ठीक है, फ्रूट्स काटे, वो फिजिकल चेंज होगा। मैंने आइस को मान लो कि लिक्विड मैंने वाटर में कन्वर्ट कर दिया, लिक्विड को फिर से आइस में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, फिर से मैंने लिक्विड को वेपर में कन्वर्ट कर दिया, फिजिकल चेंज होगा। स्टेट चेंज हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, स्टेट यानी भौतिक अवस्था चेंज हो रही है। यहाँ पे क्या केमिकल चेंज में, जैसे मैं राइपनिंग ऑफ फ्रूट, फ्रूट जम गया, जैसे कि आपका जो मिल्क है दूध, वो दही में कन्वर्ट होता है, ये आपका केमिकल चेंज होगा because यहाँ केमिकल चेंज हो रहा है, ठीक है। दोनों में अगर बात करूँ, जैसे कि हाँ बर्निंग भी आपका, ठीक है, बर्निंग ऑफ वुड, ये भी आपका केमिकल चेंज में आ जाएगा, क्योंकि ये इरिवर्सिबल होता है, इसको आप फिर से रिवर्स नहीं कर सकते हो, इरिवर्सिबल होता है। लेकिन ये रिवर्सिबल होता है, फिजिकल जो चेंज होता है, भौतिक परिवर्तन, ठीक है। दोनों का अगर मैं एग्जाम्पल दूं तो बर्निंग ऑफ कैंडल हो जाएगा। जब हम कैंडल जलाते हैं, मोमबत्ती, तो वो फिजिकल भी और केमिकल भी है। कैसे? ये जैसे हमारी मोम है, मोम यानी वैक्स है, इसमें लगा होता है थ्रेड, ठीक है, ये जो थ्रेड है ये जलता है, ये इरिवर्सिबल है, केमिकल चेंज है, बट ये रिवर्सिबल है, वैक्स से फिर हम कैंडल बना सकते हैं, तो फिजिकल चेंज हुआ ये, ठीक। Askini, which was a part of Sapta Sindhu, is the name of which of the following rivers at present times? Askini किसका पुराना नाम है? सप्त सिंधु अगर बात करें तो ये वो रीजन है जहाँ पे हमारे अर्ली वैदिक पीपल रहा करते थे, और सिंधु जो हमारे वेद है, ऋग्वेद, उसमें सप्त सिंधु मेंशन है कि भाई वो ये वो एरिया है जहाँ पे आर्यंस जो कि सेंट्रल एशिया से माइग्रेट किए थे वो यहाँ पे आके रहे, ठीक है। तो ये अर्ली वैदिक जो पीपल रहते थे वो यहीं पे रहते थे, सप्त सिंधु। सप्त सिंधु मतलब इंडस और उसकी 7 ट्रिब्यूटरीज, जैसे इंडस है यानी सिंधु रिवर है, झेलम, ठीक है, यहाँ पे मैं इस तरह से लिख दूँ नहीं तो फिर दिक्कत होगी, इंडस यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, इंडस, झेलम, यहाँ पे लिखा हुआ है यार, यहीं पे लिख देते हैं, ठीक है, या तो चलो यहाँ पे लिखते हैं इंडस, झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास और सतलज। तो इंडस का पुराना नाम है सिंधु, ठीक है, झेलम का नाम है वितास्ता, चेनाब का पुराना नाम है अस्किनी, रावी का पुराना नाम है पुरुषनी, पुरुषनी, ठीक है, ब्यास का पुराना नाम है बिपाशा। कितना आसान है, ठीक है, ब्यास और बिपाशा। और सतलज का पुराना नाम है क्या? सतलज का पुराना नाम है शुतुद्री, ठीक है, ये भी आसान है, एस से सतलज, एस से सतुद्री। आर से रावी और पुरुषनी में भी रा आ रहा है, पुरुषनी, जब मैं बोलता हूँ र तो रा आ रहा है, ठीक है, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं। तो अस्किनी अगर हम बात करेंगे, चेनाब का पुराना नाम है, ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पे सही आंसर है। जब हम ज्योग्राफी देखेंगे तो सारी चीज़ें फिर से ये देखेंगे, इंडस और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं। Which of the following is the only vertically integrated primary copper producer in India? निम्नलिखित में से कौन भारत में एकमात्र लंबवत एकीकृत प्राथमिक तांबा उत्पादक है? तो ये है HCL, that is Hindustan corporation limited, sorry copper limited. अब ये वर्टिकली इंटीग्रेटेड का मतलब क्या होता है? वर्टिकली इंटीग्रेशन का मतलब ये होता है, बिजनेस टर्म है ये एक, जहाँ पे जैसे फॉर एग्जांपल जैसे कोई एक कार कंपनी है, ठीक है, मान लेते हैं, तो ये कार कंपनी को टायर लगते होंगे, ठीक है, स्टीयरिंग लगता होगा, सीट लगती होगी, मेटल बॉडी लगती होगी, ठीक है, और भी हो सकता है कोई सॉफ्टवेयर भी लगता हो, तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं से इंपोर्ट करती होगी, तब एक कार बनती है। तो ऐसे ही, लेकिन अगर ये सारी चीज़ें खुद से ही करना स्टार्ट कर दे, टायर भी खुद बनाए, सॉफ्टवेयर भी खुद बनाए, मेटल बॉडी भी खुद बनाए, तो इसको हम बोलेंगे वर्टिकल इंटीग्रेशन। तो ये होता है वर्टिकली इंटीग्रेटेड। बात अगर हम करें कॉपर की, तो कॉपर की हमने कुछ पढ़ी थी क्या? कॉपर की हमने कुछ पढ़ी थी साइट्स एंड फिर माइंस कहाँ कहाँ पे लोकेटेड हैं। तो हमने देखा था एक तो मलजखंड कहाँ पे, एमपी में मलजखंड है एमपी में, और एक अमरकंटक भी साइट है, ठीक है, अमरकंटक जहाँ से हमारी नर्मदा और सोन नदी निकलती है, ठीक है, मलजखंड मध्य प्रदेश में। और है हमारी कौन सी, खेतरी माइन है राजस्थान में, ठीक है, खेतरी माइन से राजस्थान में। सिंघभम है झारखंड में, ठीक है, सिंघम में कहाँ पे, झारखंड में। तो ये हमारी कुछ कॉपर माइंस जहाँ पे लोकेटेड है। In March 2023 <coughs> sorry the Union Social Justice and Empowerment Minister, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, because current affair का क्वेश्चन है, तो not important for us. As an exponent of khayal Pandit Bhimsen Joshi belong to which of the music gharana? तो किस घराने से बिलोंग करते थे पंडित भीमसेन जोशी, जो कि हिंदुस्तानी म्यूजिक से बिलोंग करते थे। अब ये हिंदुस्तानी म्यूजिक क्या होता है? तो भाई म्यूजिक दो तरह का होता है, हिंदुस्तानी और कार्नेटिक। हिंदुस्तानी और कार्नेटिक। कार्नेटिक मतलब कर्नाटक का, यानी साउथ इंडिया का जो म्यूजिक होता है उसको कार्नेटिक बोलते हैं, जो कहाँ कहाँ से बिलोंग करता है, किन किन स्टेट में है, केरल में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में, आंध्रा में और तेलंगाना में, इन स्टेट में है। इसके अगर हम फादर की बात करें तो फादर कंसिडर किया जाता है कौन, पुरंदर दास।
पुरंदर दास। और एक तरह से अगर हम मदर बोल लें इनकी तो ये है MS Subbulakshmi, Carnatic music की। कौन? MS Subbulakshmi, ध्यान रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और हिंदुस्तानी म्यूजिक से हमारे बिलोंग करते थे पंडित भीमसेन जोशी। और किस घराने से? कैराना घराने। घराना मतलब वो एक आप इसे समझ सकते हो जहाँ पे एक पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ सिंगिंग को फॉलो किया जाता हो तो उसको हम घराना बोल देते हैं। तो कैराना घराना जो है वो उत्तर प्रदेश का है, यूपी का है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 18th। Which of the following dynasty succeeded the Palas of Bengal? निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश बंगाल के पालों का उत्तराधिकारी बना? सेनास, देवस, मोखारियस या फिर गौडास? तो सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सेनास। तो सेना डायनेस्टी ने पाल डायनेस्टी के लास्ट रूलर हुए महिपाल। ठीक है, महिपाल इनके लास्ट रूलर थे। अगर पाल डायनेस्टी के फाउंडर की बात करें तो इसके फाउंडर थे गोपाल। ये ईस्टर्न इंडिया में रूल कर रही थी, ध्यान रखना इस डायनेस्टी के बारे में कि ये ईस्ट इंडिया में रूल कर रही थी, यानी कि जो ये बंगाल बिहार वाला जो प्रेजेंट रीजन है वहाँ पे। तो गोपाल इसके फाउंडर थे और इन्होंने एक यूनिवर्सिटी फाउंड करी थी, ध्यान रखना, that was Odantapuri. Odantapuri. Vikramshila, देखिए अभी हमने देखा था नालंदा, कुमार गुप्तवन, विक्रमशिला, धर्मपाल जो पाल डायनेस्टी के रूलर थे, दोनों बिहार में, और ये उदानपुरी गोपाल ने फाउंड करी। और ये ध्यान रखना कि पालास को हम एक बैटल के लिए जानते हैं या फिर स्ट्रगल के लिए जानते हैं, और उस स्ट्रगल को बोला जाता है ट्राईपार्टाइट स्ट्रगल, यानी त्रिपक्षीय स्ट्रगल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत डीप में इसके रिगार्डिंग नहीं पढ़ना है, बस इतना पढ़ना पता होना चाहिए ये स्ट्रगल किन, ट्राई का मतलब तीन तीन लोगों के बीच में हुआ था, कौन है तीन लोग वो, और कब हुआ था और किसके लिए हुआ था। तो सबसे पहली बात है 790 AD के टाइम पे हुआ था ये रफली, ठीक है। और ये हुआ था एक तो पाल्स जो ईस्ट इंडिया से थे, दूसरे थे हमारे गुर्जर प्रतिहार जो नॉर्थ इंडिया से थे, गुर्जर प्रतिहार्स, ठीक है, and the third were Rashtrakuta south से, ठीक है, राष्ट्रकूटास। तो ये जो उस टाइम जैसे मान लो इंडिया है तो यहाँ पे कुछ थे राष्ट्रकूटास, यहाँ पे गुर्जर प्रतिहार और यहाँ पे पालास। ये यहाँ पे था कन्नौज, कन्नौज के लिए पूरा स्ट्रगल चल रहा था ये, ठीक है, इसको कन्नौज स्ट्रगल के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो कन्नौज जो हर्षवर्धन की राजधानी थी पहले, उस पर ये लोग अपना साम्राज्य स्थापित करना चाहते थे, तो उसको कैपिटल, लेकिन इसमें जीत किसी की नहीं हुई है अगर हम देखें। फाइनली गुर्जर प्रतिहार थोड़ा सा जीत जाते हैं लास्ट में जाके, लेकिन ऐसा कोई बहुत अमेजिंग मतलब विक्ट्री नहीं थी उनकी। Second last question, which of the following represents a visible biological hazard in food? निम्नलिखित में से कौन भोजन में दृश्यमान जैविक खतरे का प्रतिनिधित्व करता है? वायरस, कैटरपिलर, प्रोटोजोआ या फिर ईस्ट। तो ये है हमारे कैटरपिलर। कैटरपिलर क्या होता है? तो अगर आपने देखा हो जो हमारा बटरफ्लाई होता है, यानी कि जो तितली होती है, उसके स्टेजेस क्या होते हैं बनने के, कि पहले तो एग होगा, ठीक है, एग से बनता है लार्वा, जिसको कि हम कैटरपिलर <coughs> भी बोल देते हैं, या फिर लार्वा से आपका बन गया कैटरपिलर, एंड then उससे बनता है आपका प्यूपा, ठीक है, और प्यूपा से बनती है, प्यूपा से फिर एग में मत बना देना, प्यूपा से फिर बनेगी बटरफ्लाई, ठीक है, बटरफ्लाई। अभी कैटरपिलर आपने देखा होगा इस तरह से, है ना, नहीं ऐसे ऐसे छोटे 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 पैर होते हैं ऐसे। मेरी ड्राइंग तो तुम लोग को पता ही है ना ये कैसी है मेरी ड्राइंग। <laughs> तो ये इस तरह का कुछ जो है हमारा कैटरपिलर होता है ना। इसके लिए कितने नंबर दोगे 10 में से, बताओ जल्दी से। <laughs> तो आंसर क्या होगा, कैटरपिलर। अब ये क्यों मतलब बायोलॉजिकल हजार्ड है, इसलिए बायोलॉजिकल हजार्ड है because ये काफ़ी सारे जो कैटरपिलर होते हैं वो विनोमस होते हैं। विनोमस का मतलब होता है, विनम का मतलब होता है जहर, जहरीले टाइप होते हैं। तो वो क्योंकि अब ये रहते हैं पेड़ पौधों में, उनकी पत्तियाँ खाते हैं, अब वो हम भी खाते हैं, ठीक है। जैसे मान लो पालक में बैठ गए तो पालक तो हम भी कंज्यूम करते हैं ना, पालक की जो पत्तियाँ होती हैं, ठीक है, लीव्स, तो वो फिर जो है वो जहर वो हमारे अंदर भी चला गया, तो इसलिए इनको बायोलॉजिकल हजार्ड जो है बताया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका सही आंसर होगा। प्रोटोजोआ से हमें याद आना चाहिए, हम लोगों ने देखा है कि नहीं देखा है? मलेरिया जब हम लोगों ने देखा था तो देखा था मलेरिया जो है प्रोटोजोआ की वजह से बीमारी होती है, और वो कौन सा प्रोटोजोआ है, वो है हमारा प्लाज्मोडियम है, ठीक है, प्लाज्मोडियम। और इसका कैरियर का नाम आपको कमेंट बताना है कि कौन सा मच्छर जो है इसका कैरियर होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, आज का last question. Swadesh Darshan scheme was launched in 2014-15 by the Ministry of Tourism, Government of India, has been revamped as dash in 2023। यानी इसका दूसरा नाम क्या रख दिया गया है 2023 में? स्वदेश दर्शन 3.0, स्वदेश दर्शन 4.0, 2.0 या फिर 1.0। इसका सही आंसर क्या होगा? तो सही आंसर इसका होगा option number third, Swadesh Darshan 2.0, SD 2.0, ठीक है। इसके रिगार्डिंग हम ज़्यादा डीप में जाएंगे नहीं because थोड़ा सा करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चन है। स्वदेश दर्शन स्कीम की अगर बात करें तो एक तो यही आपको याद कर लेना, 2014-15 में लॉन्च किया गया था, और इसमें जितने भी हमारी प्रमुख टूरिस्ट डेस्टिनेशंस हैं उन पे वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया जाएगा और उसके लिए जो स्टेट और यूटीज़ हैं उनको फंड दिया जाएगा। इसके लिए वहाँ का जो एक तरह का टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर है, खासकर जो हम बोल सकते हैं जैसे टेम्पल्स वगैरह हैं उसके लिए, ठीक है। तो आज का लेक्चर होता है यहाँ पे हम लोग का ख़त्म, और 21 नहीं 20 तक ही करेंगे क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे I think 21 भी आ गया। तो चलिए आपके लिए होमवर्क हो गया। In which of the following cities has India's first under water train project has been launched. तो ये करंट अफेयर बेस्ड है, देना चाहें तो ठीक है, नहीं तो उतना ज़रूरी नहीं क्योंकि पुराना हो चुका है, आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आप जल्दी से बताइए कि क्या बताएंगे आप, एक तो क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा और कैसा लगा लेक्चर ये बताइएगा, कुछ डाउट है आपका तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। बाकी मिलते हैं कल, ठीक है। कल नहीं मिलेंगे, अब हम लोग मिलेंगे कब? हम लोग मिलेंगे मंडे को, ठीक है। हम लोग मिलने वाले हैं मंडे को सीधा, ठीक है। तो जो भी आपने इस वीक में पढ़ा है उसको करिए अच्छे से रिवाइज, because revision बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके अगर आपको चाहिए पीडीएफ को डाउनलोड करना तो पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं कहाँ से? पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं आराम से, कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं? परमार एसएससी टेलीग्राम से, ठीक है। परमार एसएससी जो टेलीग्राम है वहाँ से आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। एंड अगर आपको हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप परमार अकेडमी ऐप पे जाके कोर्सेज सेक्शन में जाके आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पे कोर्सेज सेक्शन में आपको PDF course part 3 दिख जाएगा। उस PDF course part 3 में आप एनरोल कर सकते हैं सब्सक्रिप्शन बेसिस पे, 1 मंथ, 2 मंथ और 3 मंथ, अपने हिसाब से आप वहाँ पे सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ठीक है, वहाँ पे इंग्लिश के नोट्स और हिंदी के नोट्स अलग अलग हैं। अगर आपको देखना है नोट्स कैसे होंगे तो टेलीग्राम पे पहले लेक्चर के फ्री नोट्स पड़े हुए हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। धन्यवाद।